आशुतोष गुवारिकर की पीरियोड ड्रामा मुहेंजदारू की शूटिंग तो अब अपने अंतिन चरन पर है मगर शूटिंग के इस अंतिन दौर में डिरेक्टर आशुतोष को ये सावित करना पड़ रहा है कि इस फिल्म की कहानी सच मुझ उनकी ही है दरसल अक्षादित्य लामा जिन्होंने कई टीवी शोज की कहानी खुद लिखी है उन्होंने लगाया है फिल्म में का गुवारिकर पर रितिक स्टार मुहेंजदारू की स्क्रिप्ट चोरी करने का आरोप एक लीडिंग टाबलोइट को दिये इंटर्व्यू के अनुसार लामा का कहना है कि उन्होंने पहले अपनी स्क्रिप्ट 2007 में समराजी टाइटल से रजिस्टर करवाई थी थियर्ट्रिकल प्ले भी हो चुके हैं लामा का कहना है कि 2010 में जब उन्हें पता चला कि उनकी स्क्रिप्ट गुवारिकर द्वारा उठाई जा चुकी है तो उन्होंने गुवारिकर से इसके लिए मेल के जरिये बात करने की कोशिश भी की मगर कोई रिस्पॉंस नहीं मिला जब फिल्म का प्री प्रडाक्शन हो रहा था तब उन्हें पता चला कि फिल्म की कहानी उनकी स्क्रिप्ट से बिल्कुल समिलर है और इसी के चलते उन्होंने लीगल नोटिस भीचा है वेल इस पूरे इंसिडेंट के बाद अब फिल्म लीगल कॉंट्रोवर्सी में फस्ती नज़र आ रही है ऐसा दूसरी बार होगा जब रितिक की कोई फिल्म लीगल कॉंट्रोवर्सी में जाएगी वेल आप क्या राय रखते हैं इस पूरे इंसिडेंट पर? शरी बाद ट्री बाद रही है